तो वेलकम तो आठ चानल एक्सपोर्ट एक्सपर्ट्स ग्लोबर आज मैं हमारे एक स्टूडेंट है तुशार जिन्हों नहीं आसे ट्रेनिंग लेती है और आज इक को बहुत ही अच्छे स्केल पे एक्सपोर्ट कर रहे हैं अपना नाम कमा रहे हैं और सबसे बड़ी बात आ भीगार हमें और्ग्यानिक पूड़क्त कहां से मिलेगा मैं कहां सकता हूं कि हाँ यह और ग्यानिक पूड़क्त एक तरीके से सिपंदर हैं और और हैं आप सबकर सामने इन पो इसे सीखे समझें कि एक्सपोर्ट में sound कि अगर को इन से परड़क्त लेना है और अगर सब्सक्राइब ऑर करद हना जाहते हैं जैसे हमारे काफी स्टूडेंट है जो दुबई से बिलॉंग करते हैं जो दुबई में रहते हैं तो उनको प्रोड़क की रिक्वार्मेंट हुटी है बोलोग ये डूलता है कि कोई इंडिया की एक ट्रस्वर्दी पार्टी मिल जाए को एक ट्रस्वर्दी एक नहीं मल्टीपल में कर सकते हैं चलिए सबसे पहले मैं आकको इनका कराता ही है तो कुछ बताइए अपने अपने आपने काहा है मार्केट खुलेगा सबसे ही के लिए अब बादो सरी चीजिये चल रहा है विए उर मैं तो सबसे पहरे नीटिल्स बतादेताँ कि कि तारा इंट्रनेशनल प्राइवाइट लिम्टेट कंपनी का नाम मैं मैं और ऑर मेरी मिसेज दोनों डाइरेक्टर है इस तारा जो है वह वर्क एक्षुली और गेनिक प्रोडट्क्ट पर डील करता है और कि मिस्तारा ब्राइंड बनाना चाहरा ह अपका जो टर्मरिक पाउडर और जो एडीबल ओइल्स यह सारी तो यह सारी चीज़े तो और गैनिक कर रहे हो फिलहाल अभी यह सर्व पूरा और गैनिक का जो प्रोशीजर है ठीज लेंड को सर और गैनिक उस पे पुरा इस पे लैंड पर फार्मिंग किया जाता है आर्मर स से हम कांट्रेट्ट साइन कराते हैं जिस वजह से हमारा 3 years पर पुरा कॉंट्रेट्ट साइन होने के बाद 3 years पर बिल्कुल भी पेस्टीसाइड यूज नहीं होता बारी गूड जिस तरीके लैंड को पुरा हम और गेनिक सेक्टर पे और और अर्गनिक कर दिये करते हैं फिर ह हमारा जो हो चुका है अब हमारा इस पे जो भी उत्पादन होगा वो पुरा पूरा और अर्गेनिक पर होगा आपको एक चीज़ और बताना चाहूंगा और जो काम होता है वन एकड़ पे अगर हम लोग पैस्टिसाइड यूज़ करते हैं तो करीबन दो टन का माल निकलता है और जब हमारा और अरगेनिक पर काम होता है तो इसमें सिर्फ फाइवंड़ेट यूज़ निकलता है उसमें दो टन निकलता है और विडाउट पैस्टिसाइड हां जब फाइवंड़ेट केज़ वंड़ेट केज़ी मैक्स टू मैक्स होता है सब्सक्राव कभी-कभी 300-500 य तुमने क्योंकि यहां पर आम तोर पर लोगों को पता रहता है कि भाई या जहां पर क्या करते है ऊनकी क्वालिटी मैंटर करती है तुशार तुमने मुझे एक हल्दी का सेंपल भेजा था ये सैर तीक है वह हल्दी मैंने यूज की हमारी फैमिली वालों ने यूज की उसके बाद उस खल्दी की लोगों को ऐसी आदा तो बही कि वह बार बार कहते हैं कि मरसे पूछनें यह हल्दी कहां से आई है यह जानना सबसे अच्छा फायदा यह रता है जो भी पेशेंट्स जो कफ हो गया और डाइबीटीस हो गया उनके लिए सबसे यूसफूल हल्दी हमारा माना जाता है आप अगर वन स्पून हमारा हल्दी को एक गिलास पानी में डालिये और उसको घोलिए उसमें देंफिर मार्केट का एक चमच हल्दी लेकर आप घोलिए थोड़े देर बाद आप देखेंगे पांस से दस मिनट बाद हमारा हल्दी जो पानी में घुला हुआ ही मिलेगा और जो मार्केट का जो हल्दी रहेगा पूर नीचे में बैठ जाएगा और पानी पूरा नॉर्मल हो जाता है इस वज़से नसर एक्च्छल जो हल्दी की जो प्रॉफिट रहते हैं यह जो बोड़ी में जो बेनिफिट्स होते हैं वह हमा 10 out of 10 yes sir thank you sir और हमारे पास भी ब्लैक राइस ब्लैक राइस डेड राइस और जावा फुल जो नॉर्मल जो राइस है वह सारे भी एविलेबल है अगर किसी भी पाइटी को राइस में जैगरी में और हनी में एटूखी और क्या बोलते हैं हमारा हल्दी हो गया धनिया इसमें जो में है वो है मैने वाय चलो वाइस बहुत अच्छी बात है व्यूंकुर तो वैसे तो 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 खंक जा रहे हैं और सद अभी यूएस में जा रहे ह малकोड़ि तो अगर मैं बात करो तुम्हें कोई अच्छा और मिलता है जैसे अगर मैं बात करो अगर तुमने हमारा टेलीग्राम चैनल फिलाग तो अब नहीं हमने रिसेंटली स्टार्ट किया उसमें भी रिक्वार्मेंट आई हुई है अभी आई है कुछ मिनट्स पहले ही आई है तो स्टूडेंट एक जगा पर करेट नहीं हो पा रहे थे इसे लिए हमने चैनल करेट कर दिया तो वहां पर भी क्या कहते है तुम अपने लिए भी देख सकते हो जिसको डिमांड चाहिए अगर तो वह भी देख सकते हो तो सबसे पहले चीज़ अगर किसी को जैसे एक यह जाना चाहता है कि तुम मैक्सिमम कितने कंटेनर तक कर सकते हो अगर साल में तो क्या कुछ ऐसी भी लिमिट है नहीं सर ऐसा कोई कर रहे हो कोई तुम से लूस पैकेजिंग में लेना चाहता है कि या पैकेजिंग में दे दो या मेरी ब्रैंडिंग में तुम पैकेजिंग कर दो तो उसी तो नहीं यहार कि अपने ही ब्रैंड वेचुंग में और या लूस पैकेजिंग में नहीं दो नहुं सर ऐसा कुछ भी नहीं है किसी भी तरीके से लेना चाहिए हमघाएनों किसी बी चीज़ का नहीं है कि हम अनके ब्रान का नहीं है मोझेन रोट ने करने के लिए तैयार हूए आस्फ़ पूशना चालता था consider कंट्री वाइस सम्टाइम्स अलग-अलग सर्टिफिकेशन होते हैं तुम्हारे पास तो वैसे सारे के सारे यह यूएस भी कर ले उदर भी बट इन केस सम्टाइम्स बायर इंस्पेक्शन भी मांगता रहे हैं यहां याद नहीं कि जो चीज तुम बहूल रहे हो तो तुम्हा की पूरे जो भी सर्टिफिकेट रहता है उसको देते हैं और जो भी उनको नीड रहेगा वो सारे के सारी सारे के सारे हैं जिसमें मेरा एक्स्टा जो भी रहेगा वो भी हम देते हैं उनको कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम हम लोग लाने नहीं देते क्योंकि उनके उनको उनका नीड हमारा फुल्फिल करना हमारा सबसे पहले प्रियॉर्टि यानि कोई भी एक बिगनर है या एक फ्रेशर है तुम उसकी पूर पूरा उसको सॉल्यूशन दे दोगे बस वह कि अब अब मार्केट पे हर चीजों का अलग अलग प्राइस रहता है और अब जैसे रहेगा तो उसका कॉस्टिंग अलग हो जाता है तो वह एक उनके बाइयर का डिसाइड रहेगा कि हां मेरे को यह चाहिए और अब इसमें प्राइस कम होता है और मिनिममम और से काम करता हूं करता हूं अगर जैसे बल कॉटर रहता है तो मैं सब्सक्राइब करता है काफी चीजे प्राइसिंग में मैं समझता हूं बात को पेमेंट टांस भी मैंटर करती है तो फिर रेट का डिफिर्स तो आएगा या आएगा या इस इंजान कोई भी होगा बिसमेंट वो इंटरस्ट तो चार्ज करेगा ही ना सब्सक्राइब करना है इस वजह से सारी चीजे एक रेट पर एक उसी पर डिपेंट रहता है सब्सक्राइब अच्छा एक चीज़ और पूशना है आज कल के यूथ के लिए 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 तुम्हारा एक्सपीरियंस रहा रहे है अगर मैं बोलू कि हाँ या कोई बिजनस करना यह खास दोर से इक्सपोर्ट करना मुश्किल है तो आज के यूथ को क्या बताना चाहते हैं जो आज का यूथ समझता है या जो लूब बिजनस में हैं जो लूब मार्केट से समझते हैं कि यह एक प्रॉब्लम है सर मैं तो बोलू कि मैं पहले समझता था मैं खुद लेकिन जब मैं एक्सपोर्ट एक्सपर्ट से आया तब से मुझे भी नहीं लगा और फिर मैं फुल फ्लेश से में काम देरना मैं खुद भी चालू कर चुका हूं और सर आप तो जानती है मैंने जैसे आपको बताया था कि मेरा तो खुद का गौर्वर्मेंट जॉब था वह वह बहुत अच्छा है और लोग के लिए तो हर किसी के लिए ही है बजार हर कोई अपने तरीके से काम कर सकता है सब्सक्राइब करना चाहिए और सोया भी वीट फ्लोर में भी काम कर रहा हूं तो मैंने तुम्हारे तुम देखे गए था मुझको यह सर्क पर समभाल के रखा हुए यह सर्टी पहले तुमने बेजा था इसको मैंने भी टेस्ट किया मैंने वह किया बहुत एक्सलेंट काम तब से बहले यार सीरियसली बाद जो तारीफ है वो तारीफ है और मेरी एक आगत है मैं तारीफ मुपे करता हूं पीट पीछे नहीं करता हूं नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब लेकिन है फोड़ी सकती होगी तब भी तो इस लेवल तक पहुंचाना पड़ता है यहां यह कहता हूं कि हाँ प्राउड होता है मैं देखके वाज यह स्टेश पर तुम हो क्यों कि जब से तुमने मुझे दिया है वाई यह तो होगा ही होगा कुछ ना कुछ इस प्रोड़क्त तुम्हारे बहुत अच्छे हैं और यह जो लोग में कैता हो हो जो लोग इस वीडियो अगल देखेंगे यह जहां-जहां यह वीडियो जाएगा सबसे प्रोड़क्त की प्लस आपको एक पर्सेंट भी कोई भी 19-20 कोई भी प्रॉब्लम जनेरेट नहीं होगी इनके प्रोड़कर एक सबसे बड़ी बात यंग है यानि अच्छा है इनके अंदर कॉन्फिडेंस अच्छा है विशार सबसे पहले ये सब बता दिए आपको क्या लगता है कि फिलहाल एक जैसे नए स्टूडेंट है तो उनको अगर स्टूर्ट करना है तो आप उनको क्या राय देना चाहेंगा कि कोई बिग्नर Nanak अपनी तरफ देना जाहें इहां जैसे आप में मिनिम म मिर्याम स्थाना सब्सर चाहता हो कि suppose कीजिए अगर आपसे कोई सेंपल मंगवाना चाहे तो वो सेंपल भी आप यहां से बैठे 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 बिल्कुल एविलेबल करा देगी तो आप बताई चुके हैं सारी की सारी तो बेसीकली आपका मार्केट में बायर के साथ अच्छा एक्सपिरियंस रहा है तो मैं य काम करता है एडवांस पेमेंट में काम करता है तो आपको एक्सपिरियंस क्या कहता है बिल्कुल सर बायर्स टीटी में भी काम करता है एडवांस पेमेंट में काम करता है और युजांस में भी काम करता है बट आपने जिस तरीके से हमको गाइड किया था सारी चीजे वह वह हाँ, हमारे पास भी आते हैं अभी भी आते हैं, बट हमको समझ में आ जाता है, आपके, आपने सारी चीज़े जो पढ़ाया है, जरीया हम चल के रफिर हमको समझ में आ जाता है, सबसे पहले सीखे जाने समझे दैन फिर वो चालू करे नहीं तो फिर वो मार्केट पे जितने का वो कमाना चाहेगा उससे ज़्यादर लोबाड़ा लेगा इसे वजह से मैं कहता हूं कि पहले जाने सीखे उसके बाद में बहुत अच्छा लगा तुशार तुमारे साथ बात क करके मुझे बहुत खोशी हुई कि आज तुम इस स्टेज पे हो तो एसे स्टूडेंट के साथ मिलकर तो यह एक कहते है ना हमें खुद तुम पे तो प्राउड होता ही होता है हमें खुद लगता है या चलो है हमारी तपस्या भी सफल हो गई एक गुरू के हमेशा एक यही खौईश रहती है कि उसका स्टूडेंट आगे बढ़े क्या होता ना देखो गुरू एजुकेशन दे सकता है ट्रेइनिंग दे सकता है बट क्या होता है जैसे सब्सक्राइब कोई क्रिकेट मैस देखा होगा आपने अड़ टाइम जब गेम चल रहा होता है तो वह बेचार मैं तुम्हारा भी शुक्र गुजारू कि तुमने वो खुशी मुझको दी वो खुशी का experience मुझको दिया ऐसे हर स्टूडेंट का शुक्र गुजारू कि जो लोग export करते हैं और जो लोग इस level पे पहुंचते हैं इतने अच्छे scale पे पहुंचते हैं और यह तुम्हारे ज चाहिए एक motivational book या episode होना चाहिए तो यह तो मैं मालता हूँ तो तुशार यह सर और कुछ अगर आप मुझसे पूछना चाहते हैं या और कुछ audience को बताना चाहते हैं मैं तो यही बोलूँगा कि जिनको भी सबसे पहले अगर माटेरियल का जो भी requirement रहेगा अगर उनको बल्क और चाहिए तो आग बंद करके मेरे पास सेंपल चाहिए तो सैंपल भी करा सकता है जिस तरीके से भी उनको चाहिए रहेगा मैं अविलेबल कराने के बिल्कु तैय नहीं था कि एक्सपोर्ट का एक्सपोर्ट किया कैसे जाता है मुझे बिल्कुल भी नालेज नहीं था इस चीज़ के बारे माँ तो आपका पी मैं बहुत धन्यवाद करता हूं जिस वजह से मैं यहां तक पहुंच पाया हूं तो इनी तुशार बहुत आगे बढ़ो God bless you य नहीं खुशकवरी के साथ और आगे बढ़ो हमारी दुआएं रहेंगी और अगर हमारे पास भी बायर आता है तो डेफिनेटली हम आपको डिरेक्ट बायर से हमारी तरफ से तो कोशिश रहती है स्कूलन के साथ तरश में रहने की तो विल्कुल करेंगे ठीक है थैंक यू जाहिन जाहिन हमारी जाहिन ए जाहिन झाओ आड़ो हमा हमारी से ढहिन उ zerतार से देग है हमा GUYMS विल्केश थैंक ब साथ whenoned बदी ख cats Gleich तो anxिता से जाहिन की रहेेंगी हो और दो किए दो मालब कर दो देखिंगा है झाल झाल झाल